Guys, अगर आप एक YouTuber हैं, तो आपको अपने वीडियो के लिए free images की ज़रूर ज़रूर पढ़ती होगी But in order to make your videos less boring, आपको वो images कहां से लेनी हैं, ये question आपके मन में ज़रूर आता होगा वैसे इंटरनेट पे तो बहुत सारी images available हैं But problem तब आती है, जब हम ये नहीं समझ पाते कि कौन सी image free है, या फिर किस image पे हम attribution लगा के उसको use कर सकते हैं या फिर कौन सी image को हम use ही नहीं कर सकते, यानि कि उसमें copyright strike आ जाएं, ये चीज़ हम नहीं पहचान पाते So इसलिए हो सकता है, बाद मैं आपको problem face करनी पड़े But आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी free sites बताऊंगा जहां से आप जितनी भी चाहें free images डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी high resolution के साथ कुछ में attribution की ज़रूरत है, कुछ में नहीं है, वो मैं वीडियो के बीच में बताऊंगा So without wasting any time, let's start our video Hello guys, my name is Aman and you are watching Tech World Okay, now start करते हैं उस side से, जहां से मैं अपने videos के लिए images डाउनलोड करता हूँ इस side का नाम है pexels.com So इस side पक पहुँचने के लिए, you can search either pexels or pexels.com इसके interface में जब आप पहुँच जाएंगे, तो वहां पर आपको एक search bar दिखेगा जहां पर आप कोई भी keyword type करके, उससे related images डाउनलोड कर सकते हैं Well guys, आपको बता दो कि ज़रूरी नहीं है कि हर type की images आपको हर एक site में मिल ही जाए वो depend करता है आपके keyword search पर इसमें अच्छी चीज़ यह है कि आप जो भी images डाउनलोड करते हैं उसके लिए आप चाहे तो attribution दें, चाहे तो ना दें आपके वीडियो में कोई भी problem नहीं आएगी यहां तक कि इस site में आपको sign in करने की भी ज़रूरत नहीं है Guys, वीडियो में आगे बारने से पहले मैं आपको एक important चीज़ बताना चाहता हूँ और वह यह कि आप images को दो तरीके से download कर सकते हैं योकि हर एक site के यह applicable होगा पहली तरीके में आप image को काफी जल्दी डाउनलोड कर सकते हैं बट downloaded image की quality थोड़ी low रहेगी सेकेंड तरीका थोड़ा लंबा है बट यहां पर आपको full HD images मिल जाएगी Now, choice is yours आप जो भी चाहें तरीका यूज कर सकते हैं पहले बढ़ते हैं आसान तरीके की तरफ आपको जो भी image डाउनलोड करनी है उस पर long tap करिए वहां पर आपको कुछ options दिखेंगे जहां पर एक option रहेगा download image का अब यहां पर जो image डाउनलोड होई वो fast होई बट अगर आप gallery में जाके देखेंगे तो उसका size कम होगा और quality भी उतनी अच्छी नहीं होगी यहीं पर दूसर तरीका है कि उस image पर टैप करके वहां पर free download के option में जाकर resolution को चूज करके आप high quality image डाउनलोड कर सकते हैं ओके नौ बढ़ते हैं अब दूसरी site की तरफ जिसका नाम है freestock.com वै इस site के लिए आपको attribution या फिर कह लिजिए credit देना होगा वै इसके लिए आपको description में बहुत लंबी detail नहीं लिखनी है आपको simply लिख देना है image source freestock.com इस site में हो सकता है कि आपको हर तरह की image ना मिल पाए बट यहाँ पर आपको photos के साथ साथ videos भी मिलते हैं तो यहाँ से भी आप free images और videos डाउनलोड कर सकते हैं ओके नौ अब बढ़ते हैं third site की तरफ जो की एक जानी मानी site है इस site का नाम है unsplash.com वेल इस site में आपको किसी भी image में attribution देनी की जरूत नहीं है यहाँ पर आपको सिफ photos मिलती हैं बट videos नहीं मिलते तो यहाँ से भी आप free images consider कर सकते हैं अगर आपको अपनी मनचाही image किसी और site में ना मिली हो तो वही image आप यहाँ पर भी try कर सकते हैं और chances हैं कि यहाँ पर वो images मिल जाएंगी नो guys चलिए बढ़ते हैं आज की fourth site की तरफ जिसका नाम है stocksnap.io well first of all आपको इस site से डाउनलोड की गई images में attribution देनी की जरूरत नहीं है well guys इस site में सबसे अची बात यह है कि इसमें हर दिन new images add की जाती है तो यहाँ पर chances काफी जाता है कि आपको अपनी मन जाही image इस site की मदद से मिल जाएगी इसका interface आप देख सकते हैं काफी easy और interesting है well guys इस site से आप सिर्फ images डाउनलोड कर सकते हैं इसमें videos का option नहीं है so guys अब बढ़ते हैं fifth site की तरफ इसका नाम है dreamstime.com first of all आपको बता दूँ कि it's not a free site इस site से आप जो भी image डाउनलोड करेंगे उसमें watermark आएगा but वो इतना light रहेगा कि maximum images में वो नहीं दिखेगा जैसे कि आप पीछे देख सकते हैं इस image को इसमें watermark है वो काफी light है और easy noticeable नहीं है and yes यहाँ पर आपको एक extra feature मिलता है जहाँ पर आप images को upload करके उससे related images डाउनलोड कर सकते हैं now guys अब बढ़ते हैं अगली site की तरफ इसका नाम है free range stock well इस site से images डाउनलोड करने के लिए आपको sign in करना पड़ेगा बट उसके बाद आपको किसी तरह का attribution देनी की ज़रूरत नहीं है और यहाँ पर आपको maximum images मिल जाएगी तो अगर आपको images डाउनलोड करनी है तो आप इस site के साथ दी जा सकते हैं now guys अब बढ़ते हैं next यानि की 7th site की तरफ इसका नाम है moreviewfile.com इस site से डाउनलोड की गई images को आप commercially use कर सकते हैं और इसके लिए आपको किसी भी image को किसी तरह का attribution देनी की ज़रूरत नहीं है well guys यहाँ से आपको maximum images मिल जाएगी और मैं recommend करूंगा कि आप इस site को desktop site में open करें well इसका user interface, mobile view और desktop site दोनों में ही बिल्कुल easy है now guys अब बारी है 8th site की इसका नाम है webteezy.com first of all आप को बता दू कि इस site से image डाउनलोड करने के बाद आपको attribution देनी की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इसमें chances हैं कि attribution ना देने पर copyright strike आ जाएए यह भी एक काफी अच्छी site है और यहां से आपको high quality images मिल जाएंगी इसका user interface easy है clean है आप easily इसको use कर सकते हैं so you can also consider this site now guys अब बढ़ते हैं आज की 9th site की तरफ इसका नाम है pigjumbo.com यहां पर भी आपको किसी तरह के attribution की जरूरत नहीं है और यहां पर आपको high quality images मिल जाएंगी well इसका user interface आप देख सकते हैं आप search box में keyword टाइब करके उससे related images download कर सकते हैं now guys अब बारी आती है आज की 10th और last site की well first of all मैं आपको बता दूँ कि यह जो site है यह सबसे best site है बट यह free नहीं है इससे images download करने के लिए आपको pay करना पड़ेगा इस category में मैंने दो site रखी है एक है shutterstock.com और दूसरा है eyestock.com यह दोनों ही site images और videos दोनों के लिए ही best है बट इससे images download करने के लिए आपको subscription लेना होगा photos और videos दोनों के लिए ही prizes अलग-अलग है तो अगर आपका कोई बड़ा project है तो आप इसका subscription लेकर इससे videos और images download कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको हर तरह की image मिल जाएगी जितनी भी sites मैंने आपको बजाई वो मैंने personally try की हैं उसके बाद ही आपको recommend की हैं अगर आप कोई sites और वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को like और चैनल को subscribe भी कर सकते हैं तब तक लिए नेक्स वीडियो में until then good bye